मेष राशि, aaj ka rashifal. आज का दिन आपके लिए चिंताग्रस्त रहने वाला है। आप अपने बिजनेस में उतार चढ़ाव को लेकर परेशान रहेंगे और आपका कुछ नुकसान भी हो सकता है। लेकिन यदि आप किसी काम से बाहर जाने की योजना बनाएं तो उसमें वाहन बहुत ही सावधानी से चलाएं, नहीं तो किसी दुर्घटना के होने का भय सता रहा है। परिवार के लोग आज आपसे किसी जरूरी मुद्दे को लेकर सलाह मशवरा कर सकते हैं। आपको आज कोई धन संबंधी जरूरी जानकारी लीक नहीं होने देनी चाहिए। वृषभ राशि, आज का दिन आपके लिए खुशियों से भरा रहने वाला है। बिजनेस में आप कुछ नए उपकरणों को शामिल करके अपने आय को बढ़ाने के लिए पूरे प्रयास करेंगे। भाई बहनों का इसमें आपको पूरा साथ मिलेगा। ससुराल पक्ष किसी व्यक्ति से आज आपको मान सम्मान मिलता दिख रहा है। आपको व्यापार के क्षेत्र में कुछ नए अवसर मिलेंगे और आप माता पिता को लेकर किसी धार्मिक यात्रा पर जा सकते हैं। छोटे बच्चों के लिए आप कोई उपहार लेकर भी आ सकते हैं। मिथुन राशि, आज का दिन आपके लिए उत्तम रूप से फलदायक रहने वाला है। आप अपने किसी स्वास्थ्य संबंधी समस्या को लेकर परेशान रहेंगे, जिसके लिए आप अपने परिवार के किसी सदस्य से बातचीत कर सकते हैं। आप अपने घर को रेनोवेट कराने पर भी आप काफी ज्यादा ध्यान देंगे। व्यापार में आपको कोई नुकसान हो सकता है, लेकिन उससे सावधान रहें। अपने वाहन की खरीदारी करने का मन बनाया है तो वह बेहतर रहेगा। कर्क राशि, आज का दिन आपके लिए उलझनों से भरा रहने वाला है। आप किसी नए काम को करने का सोच विचार कर सकते हैं और आप इधर उधर के कामों पर ज्यादा ध्यान लगाएंगे, जिससे आपको नुकसान हो सकता है। जो लोग व्यापार में कोई जोखिम उठाने की सोच रहे हैं तो बहुत ही सावधानी से उठाएं, नहीं तो उन्हें बाद में समस्या हो सकती है। आपको संतान के विवाह में आ रही समस्या के लिए किसी मित्र से बातचीत करनी होगी, तभी वह दूर हो सकेगी। सिंह राशि, आज का दिन आपके लिए व्यापार के मामले में अच्छा रहने वाला है। ससुराल पक्ष के किसी व्यक्ति से आप यदि कोई लेन देन करें तो उसमें समझौता ना करें। अपनी बात ऊपर अवश्य रखें, नहीं तो इसमें आपको आपसी रिश्ते खराब हो सकते हैं। मित्रों के साथ आप किसी पिकनिक आदि पर जाने की योजना बना सकते हैं। आप जीवन साथी के साथ कुछ समय अकेले में व्यतीत करेंगे। आप किसी पर आंख मूंद कर भरोसा ना करें, नहीं तो आपको धोखा मिल सकता है। कन्या राशि, आज के दिन आपके लिए मिश्रित रूप से फलदायक रहने वाला है। आप अपने मन में सकारात्मक विचारों को रखें, नहीं तो आप परेशान होते रहेंगे। यदि वह किसी अपने काम को साझेदारी में किया है तो उससे आपको अच्छा लाभ मिल सकता है। आपके अंदर कुछ एक्स्ट्रा एनर्जी रहने के कारण आप किसी भी काम को अति उत्साहित होकर करेंगे, जिसमें आपसे कोई गलती भी हो सकती है। अपने कार्य क्षेत्र में किसी बड़े पद की प्राप्ति हो सकती है। परिवार में लोग आपकी बातों का पूरा सम्मान करेंगे और आपको किसी से धन उधार लेने से बचना होगा, नहीं तो आपको उससे उतार पाना मुश्किल होगा।
तुला राशि, आज का दिन आपके लिए तनावग्रस्त रहने वाला है। परिवार में आज किसी काम को लेकर आप परेशान रहेंगे और आपकी किसी अजनबी से मुलाकात होगी। जो लोग राजनीति में हाथ आजमाना चाहते हैं वह उन्हें किसी बड़े पद की प्राप्ति हो सकती है। आपका कोई संपत्ति संबंधित विवाद आपके लिए कोई नई समस्या खड़ी कर सकता है। आप बेवजह के कामों को लेकर समस्या लेंगे और अपने से ज्यादा औरों के काम पर ध्यान देंगे। आप परिवार के किसी सदस्य के कैरियर को लेकर कोई बहुत ही बड़ी सोच और विचार कर सकते हैं। वृश्चिक राशि, आज का दिन आपके लिए भागदौड़ भरा रहने वाला है। भागदौड़ अधिक रहने के कारण आप परेशान और आपको समझ नहीं आएगा कि किसे पहले करूं और किसे बाद में, जिसके कारण आप अपने व्यवसाय के कामों पर भी ध्यान नहीं दे पाएंगे। अपने किसी मित्र से धोखा मिल सकता है, जिसमें आप सावधानी बरतें। व्यापार कर रहे लोगों को लेन देन बहुत ही सावधानी से करना होगा। संतान पक्ष की ओर से आपको कोई खुशखबरी सुनने को मिल सकती है। परिवार में किसी सदस्य के विवाह के, के बाद बात पक्की हो सकती है। आप अपने पिताजी की सेहत के प्रति सचेत रहें, क्योंकि उनकी सेहत में गिरावट के कारण आप परेशान हो सकते हैं। धनुराशि, आज का दिन आपके लिए प्रसन्नता दिलाने वाला रहेगा। आपकी कुछ नए लोगों से मुलाकात होगी और आप अपने रुके हुए कामों को पूरा करने की कोशिश करेंगे, जिससे आपका मन भी प्रसन्न रहेगा। घूमने फिरने के दौरान आपको कोई महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त हो सकती है। परिवार में कोई सगे संबंधी आपसे मिलने आ सकते हैं। जीवन साथी के साथ चल रही अनबन दूर होगी और आपको उनका सहयोग भी पूरा मिलेगा। विद्यार्थियों को बौद्धिक व मानसिक बोझ से छुटकारा मिलेगा। उनकी किसी अन्य विषय के प्रति रुचि जागृत हो सकती है। मकर राशि, aaj ka rashifal. आज का दिन आपके लिए आर्थिक दृष्टिकोण से अच्छा रहने वाला है। यदि आपको कोई समस्या थी तो वह दूर होगी और आपका पुराने कर्ज से भी मुक्ति मिलेगी। व्यवसाय में आपको लाभ के अवसरों पर ध्यान देना होगा। संतान आपकी उम्मीदों पर खरी उतरेगी। विद्यार्थियों को अपनी पढ़ाई पर पूरा फोकस करना होगा। उनको किसी खेल प्रतियोगिता के लिए बाहर जाने का मौका मिल सकता है। आपका किसी नए मकान, दुकान, वाहन आदि को खरीदने का सपना भी पूरा होगा। कुंभ राशि, आज का दिन आपके लिए मिला जुला रहने वाला है। आप व्यवसाय में यदि अपने जूनियर से बातचीत करें तो उसमें अपनी वाणी पर नियंत्रण रखें, नहीं तो उन्हें आपकी कोई बात बुरी लग सकती है। जीवन साथी के साथ संबंध मधुर होंगे और चल रही समस्या भी दूर होगी। पारिवारिक जीवन में उतार चढ़ाव बना रहेगा, इसलिए आप रिश्तों को संभालने की कोशिश में लगे रहें। आपको किसी काम के सिलसिले में किसी अजनबी से कोई सलाह मशवरा नहीं करना है, नहीं तो आपको कोई गलत सलाह दे सकता है। मित्रों का सहयोग आपको भरपूर मात्रा में मिलेगा। मीन राशि, आज का दिन आपके लिए स्वास्थ्य के लिहाज से कुछ समस्याएं लेकर आने वाला है, क्योंकि आपके पुराने कष्टों में वृद्धि हो सकती है, इसलिए आप अपने स्वास्थ्य समस्याओं को नजरअंदाज ना करें। और अप, आपने यदि बिजनेस में जल्दबाजी में कोई फैसला लिया था तो उससे आपको कोई नुकसान हो सकता है। किसी बड़े काम को करने के चक्कर में आप परेशान ही रहेंगे और वह भी पूरा नहीं हो सकेगा। संतान से आपकी किसी बात को लेकर बेवजह बहसबाजी हो सकती है, लेकिन आप उनकी बातों को समझने की कोशिश करें तो अच्छा रहेगा।